ठीक है, तो चलिए आज का क्लास हम स्टार्ट करते हैं। ठीक है, और प्रीवियस LECTURE में हमने बकेट व्हील एक्सकवेटर के बारे में पढ़ा था। ठीक है, अच्छी तरीके से बकेट व्हील एक्सकवेटर के बारे में पढ़ा था, सारी चीज़ों को पढ़ा था। और थोड़ा सा अभी हम डिस्कशन कर लेते हैं, थोड़ा सा समअप कर लेते हैं। ठीक है, थोड़ा सा समअप कर लेते हैं बकेट व्हील एक्सकवेटर के बारे में, जो भी हमने पढ़ा था सबको एक बार समअप कर लेते हैं। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आपको फुल ब्लॉक मेथड के बारे में दिख, यहाँ पे दिख रहा है। ठीक है, जिसको हमने अच्छी तरीके से समझा था। ठीक है, और क्या देखा था, और ये हमारा लेटरल ब्लॉक मेथड है। ठीक है, तो लेटरल ब्लॉक मेथड हम लोग कब यूज़ करते हैं, जब हमें सिलेक्टिव माइनिंग करना होता है या फिर डर्ट वेंट वगैरह कुछ आ जाते हैं वहाँ पर, स्मॉल स्मॉल पार्टिंग के आ जाता है या फिर छोटी पार्टिंग की हमारी सीम आ जाती है, तो उसको हम लोग अलग से रिमूव करके रख लेते हैं ताकि हमारा क्वालिटी के साथ कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ ना हो। ठीक है, तो ये हमारा method of cutting lateral block है। नेक्स्ट कुछ बकेट व्हील एक्सकवेटर के बारे में लिखा हुआ है। ठीक है, सबको एक बार पढ़ लेते हैं, तो इससे हमारा क्या होगा कि समअप हो जाएगा जो प्रीवियसली हमने पढ़ा था। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं। तो यहाँ लिखा हुआ है bucket wheel excavator are used for continuous OB removal in surface mining application. ठीक है, they use their cutting wheel to strip away the OBs from the working block. ठीक है, तो बकेट व्हील एक्सकवेटर के बारे में यहाँ बोल रहा है कि वह कंटिन्यूअस रिमूवल मशीन है। ठीक है, जो कि ओबीज को रिमूव करता है। They use their cutting wheel, जो उसका कटिंग व्हील है, to strip away the OBs from the working block. जहां भी वो काम कर रहे हैं उस ब्लॉक से ओबीज को निकालते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर सिर्फ आप देख रहे हैं कि सिर्फ ओबी के बारे में ही बोल रहा है। ठीक है, वर्ड यूज भी किया स्ट्रिप। ठीक है, वर्ड भी यहाँ स्ट्रिप यूज किया, यहाँ ओबी के बारे में ही बोल रहा है सिर्फ। ठीक है, यहाँ भी ओबी लिखा हुआ, लेकिन <clears throat> यहाँ पर दोनों ही होना चाहिए। ठीक है, लिग्नाइट भी होना चाहिए, क्योंकि लिग्नाइट यहाँ पर ओबी स्लैश और हो जाता तो बेटर है। ठीक है, बेटर क्या होता ही है, तो और हो जाता है यहाँ पर, और यहाँ स्ट्रिप नहीं देना चाहिए था क्योंकि दोनों ही होता है। <clears throat> ठीक है, तो यहाँ ओवरबर्डन के बारे में दिया, इसलिए यहाँ स्ट्रिप वर्ड यूज कर लिया, लेकिन आप समझ रहे हो कि यहाँ दोनों ही बकेट व्हील से दोनों काम ही हो सकता है। ठीक है, तो यहाँ सिर्फ ओबीज के बारे में दिया है। ठीक है, ध्यान रखें उससे दोनों ही काम होता है। बकेट व्हील एक्सकवेटर से हम लोग जानते भी हैं कि लिग्नाइट के लिए बकेट व्हील एक्सकवेटर ही फेमस है। ठीक है, नेक्स्ट जो स्टेंजा है वो हम पढ़ते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारा, नेक्स्ट पॉइंट बोल रहा है the overburden is then delivered to the discharge boom. ठीक है, the overburden is then delivered to the discharge boom. Discharge boom boom conveyor होता है। ठीक है, बूम कन्वेयर पर डिस्चार्ज करता है, बूम कन्वेयर पे जाता है। ठीक है, वो हम थोड़ा सा देख लेते हैं इसके बारे में। ठीक है, कटिंग व्हील कहाँ किसको देगा, बूम कन्वेयर को। ठीक है, बूम कन्वेयर को दे दिया।
बूम कन्वेयर को। नेक्स्ट ये ये किसको दे, बूम कन्वेयर किसको देता है? डिस्चार्ज कन्वेयर को, ठीक है, डिस्चार्ज कन्वेयर। डिस्चार्ज कन्वेयर फिर मोबाइल बेल्ट कन्वेयर को देगा, ठीक है। अगर रिक्वायर्ड है वहाँ पर डिस्टेंस ज़्यादा हो रही है मेन बेल्ट कन्वेयर से और बकेट व्हील एक्सकेवेटर का बीच का, तो, तो वहाँ पे बीच में मोबाइल बेल्ट कन्वेयर लग जाता है, ठीक है। और नहीं है मोबाइल बेल्ट कन्वेयर तो डायरेक्टली वो, वो, वो क्या करता है, मेन कन्वेयर में डंप देता है, ठीक है। मेन कन्वेयर फिर कहाँ लेके चल जाता है, मेन कन्वेयर लेके चल जाता है, डंप यार्ड में लेकर चला जाता है, जहाँ पर उसको कौन मिलता है, Spreader मिलता है, ठीक है, Spreader मिलता है, ठीक है। ओबीज के लिए क्या यूज करते हैं हम लोग, Spreader. और, और अगर वही और रहा तो क्या यूज करते हैं हम, Stacker, ठीक है, S T A C K E R, stacker, ठीक है। डंप यार्ड अगर जा रहा है तो Spreader के पास जाएगा, और अगर हमारा वो अगर स्टॉकी यार्ड जा रहा है, स्टॉकी यार्ड जहाँ पर हम मिनरल को स्टॉक करके रखते हैं, स्टैक करके रखते हैं, तो वहाँ उसको, तो वहाँ पर कौन सा मशीनरी मिलता है, Stacker, ठीक है, जो वहाँ पर उसको अच्छी तरीके से रख देता है वहाँ पर, ठीक है, चेवरॉन शेप में या फिर कोन शेप में, ठीक है, चेवरॉन शेप या कोन शेप में रख देता है ताकि स्लोप फेलियर ना हो, जो हीप बना कर रखा वो फेल ना करे, ठीक है, अच्छी तरीके से रहे, ठीक है। तो ये ये चीज़ हमने देखा यहाँ पर कि किस तरीके से ट्रांसफर होता है, ठीक है, material from the mine to the dump yard और स्टॉक यार्ड। नेक्स्ट है the purpose of the spreader is to receive overburden from the conveyor and dump it in an order, in an in an orderly and efficient manner, ठीक है। ऑर्डरली का कहने का मतलब क्या है कि कोन शेप, ठीक है, कोन शेप में या फिर चेवरॉन शेप में, C H E V R O N, chevron shape में <clears throat> stock yard में या फिर डंप यार्ड में रखता है ताकि स्लोप मेंटेन रहे, ठीक है, और अच्छी तरीके से रख सके और, और जो हमारा डंप यार्ड है उसका जो स्पेस है उसका अच्छी तरीके से यूज हो सके, ठीक है। तो, तो हमने इसके बारे में देख लिया क्या है <clears throat> Spreader और Stacker के बारे में थोड़ा सा जान रहा। आज, आज पूरा ही क्लास हमारा Spreader, Stacker और Reclaimer के ऊपर होने वाला है। और एक, एक मशीन और है, क्या है, Stacker कम Reclaimer, चारों मशीन के ऊपर आज हम अच्छी तरीके से देखेंगे, वीडियोस एनिमेशन के माध्यम से समझेंगे, ठीक है। तो combination use with the bucket wheel excavator, ठीक है, बकेट व्हील एक्सकेवेटर के साथ जो कॉम्बिनेशन यूज होता है वो अभी थोड़ा देर पहले आपके साथ डिस्कस हुई है। बकेट व्हील एक्सकेवेटर उसके साथ क्या रहेगा, मेन बेल्ट कन्वेयर रहेगा और Spreader रहेगा या फिर Stacker रहेगा, ठीक है। Spreader या Stacker अकॉर्डिंगली आप यूज कर लीजिए। ओबी है तो Spreader हो जाएगा और अगर और है तो Stacker हो जाएगा, ठीक है। दोनों ही मोर और लेस सिमिलर ही मशीनरीज है, नाम अलग अलग है अकॉर्डिंग टू their use, ठीक है। अगर ओबी को हैंडल कर रहा तो उसे हम Spreader बोल देते हैं और अगर और को हैंडल करा तो उसे Stacker कहते हैं, ठीक। नेक्स्ट हम देख लेते हैं, यहाँ एग्जांपल दिया गया आपको समझाने के लिए, ठीक है, थोड़ा सा समझ, समझाने के लिए आपको एग्जांपल यहाँ पे दिया गया, वो क्या है कि a bench comprises of one fourteen hundred litre bucket wheel excavator, ठीक है, बकेट व्हील एक्सकेवेटर वाली बेंच है और उसमें 1400 लीटर कैपेसिटी है किसका, बकेट व्हील एक्सकेवेटर का जो बकेट का कैपेसिटी है एग्रीगेटली, तो वो क्या है, 1400 लीटर है, ठीक है। A system of two, two thousand millimetre that is two metre का विड्थ है उसका कन्वेयर बेल्ट का, ठीक है, मेन बेल्ट कन्वेयर का विड्थ कितना दे दिया है, 2 मीटर, ठीक है।
And spreader of 11,000 ton per hour capacity, ठीक है। Spreader use, यूज किया मतलब कि यहाँ पर को-, अ, किस चीज का हैंडलिंग हो रहा है, यहाँ पर ओबीज का हैंडलिंग हो रहा है, इसलिए यहाँ पर Spreader का यूज हो रहा है। 11,000 टन पर आवर कैपेसिटी का Spreader यहाँ पे यूज हो रहा है। तो तीनों ही यूज हो रहा है यहाँ पर। बकेट व्हील एक्सकेवेटर यूज हो रहा है कितना का, 1400 लीटर का। मेन बेल्ट कन्वेयर का जो बेल्ट का थिकनेस है वो कितना है, 2 मीटर थिकनेस है। Spreader का कैपेसिटी कितना है पर आवर उसका, 11,000 टन पर आवर कैपेसिटी है उसका, ठीक है, पर आवर कैपेसिटी है उसका, ठीक है। तो यहाँ पर किसका हैंडलिंग हो रहा था, यहाँ पर ओबी का हैंडलिंग हो रहा था, ठीक है। यहाँ पर सिमिलर केस हो जाता है, यहाँ पर अगर यहाँ पर Spreader नहीं होकर यहाँ पर अगर Stacker रहता तो हम समझ लेते कि वहाँ पर किसका हैंडलिंग हो रहा है, वहाँ पर ओर का हैंडलिंग हो रहा है, ठीक है। Stacker अगर होता तो वहाँ पर ओर का हैंडलिंग हो रहा होता, ठीक है। तो ओर का हैंडलिंग हो रहा होता तो वहाँ पर क्या होता, bucket wheel excavator, main belt conveyor, ore का हैंडलिंग है तो वहाँ पर हो जाता है stacker, S T A C K E R. Stacker कहाँ लेके जाता है, स्टॉकी यार्ड में लेके जाता है, ना कि डंप यार्ड में, ठीक है। स्टॉकी यार्ड में लेके जाता है जहाँ पर वो स्टैक करके रखता है मटेरियल को in the, in the shape of again cone और चेवरॉन, ठीक है। दोनों ही शेप में वो अच्छी तरीके से रहता है ताकि उसका प्लेस जो है उसको यूटिलाइज किया जा सके, ठीक है, फुल्ली यूटिलाइज किया जा सके प्लेस का, ठीक है। हैपाजार्ड वे में अगर रखेंगे तो फुल्ली यूटिलाइजेशन नहीं होगी, प्लस एक्सीडेंट्स होंगे। नेक्स्ट क्या है, मेथड्स ऑफ वर्किंग, ठीक है। मेथड्स ऑफ वर्किंग, तो क्या क्या है, methods of working by bucket wheel excavator होता है फुल ब्लॉक मेथड और लेटरल ब्लॉक मेथड, जो कि हमने अच्छी तरीके से देखा है, ठीक है। Involve in two types of cut, दो तरह का कट में इन्वॉल्व होता है, क्या क्या होता है, वो टेरेस कट होता है, वो ड्रॉप कट होता है। टेरेस कट कहाँ यूज होता है, highly suitable for soft and easily diggable material, ठीक है, समझ गए आप लोग। ड्रॉप कट होता है in case of stronger rock condition, ठीक है। तो ड्रॉप कटिंग मेथड को यूज किया जाता है स्ट्रॉन्गर रॉक, अ, कटिंग के कंडीशन में। और इस केस में क्या होता है कि, अ, जो बकेट होता है उसके ऊपर टंगस्टन कार्बाइड का लाइनिंग लगा दिया जाता है उसका टीथ का ऊपर, ताकि वो अच्छी तरीके से डिग कर सके इफिशियंटली और अच्छी तरीके से डिग, अ, मतलब, अ, जल्दी, ठीक है, जल्दी डिग कर सके और इफिशियंटली डिग कर सके। <clears throat> Next page देखते हैं। <clears throat> तो नेक्स्ट पेज में हमारा यहाँ है टाइप्स ऑफ बकेट के बारे में, ठीक है। टाइप्स ऑफ बकेट है तो उसमें सेल्ड बकेट है और sealless type of, uh, type of bucket है, तो सेल्ड देख लेते हैं, <clears throat> ठीक है। सेल्ड बकेट देखते हैं, ठीक है। सेल्ड, सेल्ड बकेट में क्या होता है, सेल्ड बकेट में जैसा कि आपको बताया गया है कि जो, जो हमारा कन्वेयर बेल्ट, सेल्ड बकेट में हमारा क्या होता है कि जैसे कि आपको, आपको बताया गया है कि जो हमारा, अ, बकेट व्हील होता है, ठीक है, वो माउंटेड होता है एक स्ल-, अ, स्लैंटिंग टाइप से प्लेट, ठीक है। ये थोड़ा सा स्लैंटिंग होता है, ये आप थ्री डी में फील किए, ये वाला छोटा रहेगा, ये थोड़ा बड़ा है, तो स्लैंटिंग नेचर का, ये स्लोपिंग नेचर का है, ठीक है। तो मटेरियल जब भी आएगा, जैसे कि मान लिया यहाँ पर बकेट है, ठीक है, बकेट इस तरह करके आ रहा है, बकेट अगर आ रहा है यहाँ पे, तो जब ये डिस्चार्ज करता है तो ये स्लैंटिंग रहता है, ठीक है। इस केस में ये स्लोपिंग के मैनर से यहाँ से फिर ये जो हमारा बूम कन्वेयर होता है, ठीक है, बूम कन्वेयर जो होता है ये बूम कन्वेयर के माध्यम से चला जाता है, ठीक है। जैसे कि मटेरियल यहाँ पे यहाँ पे गिरा, यहाँ यहाँ पे यहाँ पे गिरेगा, या स्लैंटिंग मैनर में धीरे से यहाँ पे स्लैंटिंग से आके यहाँ बेल्ट कन्वेयर पर आएगा, फिर ये ट्रैवल होकर चला जाएगा, फिर डिस्चार्ज कन्वेयर, फिर मेन बेल्ट कन्वेयर, उसके बाद फिर ये Spreader या फिर Stacker के पास चला जाएगा, डिपेंड करेगा कि वो ओबी है या फिर ओर है, ठीक है। तो इस तरीके का समझ में ये सेल्ड बकेट कंडीशन में होता है। सेल्ड बकेट में क्या होता है, नीचे की तरफ से उसका डिस्चार्जिंग नेचर का होता है, नीचे में जाली जाली लगा हुआ होता है, ठीक है, नीचे में जाली लगा हुआ होता है। और इन सब की जो इन और इस तरह की जो बकेट होती है उसकी कैपेसिटीज कम होती है, ठीक है। तो हमने सेल टाइप कन्वेयर के सेल टाइप बकेट के बारे में जाना कि नीचे में उसका जाली लगा हुआ होता है, नीचे से खुला हुआ होता है, ठीक है, और वो जो डिस्चार्ज करता है, ठीक है, तो वो जो डिस्चार्ज करता है तो उसका इंडिविजुअल सूट भी होता है, प्लस वो स्लैंटिंग एक प्लेट रहता है उस पर डिस्चार्ज करता है, स्लैंटिंग प्लेट के माध्यम से वो कहाँ जाता है, बूम कन्वेयर पर चला जाता है, ठीक है। अब हम देख लेते हैं सेललेस टाइप बकेट, ठीक है, cell less type bucket. Cellless type bucket में क्या होता है, सेललेस टाइप ऑफ बकेट में क्या होता है, फर्स्ट ऑफ ऑल जितना भी बकेट होता है वो हाई कैपेसिटीज का होता है, ठीक है, और वो डिस्चार्ज किसमें करता है, हॉपर में करता है, ठीक है, हॉपर में करता है। और हॉपर में जब डिस्चार्ज करता है मटेरियल का तो वो फ्री फॉल होता है, उसमें स्लैंटिंग कुछ नहीं, वो फ्री फॉल होता है। मटेरियल क्या होता है, फ्री फॉल होता है मटेरियल का, और कहाँ जाता है डायरेक्टली, वो डायरेक्टली जाता है बूम कन्वेयर के पास चला जाता है, ठीक है, वो डायरेक्टली फिर ये थोड़ा सा अच्छा सा समझाते हैं इसको, जैसे कि ये हो गया, ठीक है, ये हमारा बकेट व्हील हो गया, यहाँ पर बकेट्स लगे हुए हैं, ठीक है, बकेट्स लगे हुए हैं यहाँ पर। और ये क्या करता है, यहाँ पर जितने भी बकेट्स है एक हॉपर में फॉल करवाता है, ठीक है, हॉपर में फॉल करवाता है। हॉपर में फॉल करने के बाद क्या होता है, कन्वेयर से अटैच रहता है, ठीक है। तो ये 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 क्या करता है, हॉपर इस पर फ्री फॉल करवाता है, ठीक है, हॉपर के माध्यम से यहाँ पर फ्री फॉल हो रहा है तो ये डायरेक्टली जाएगा यहाँ, ठीक है। उसके बाद फिर डिस्चार्ज बूम कन्वेयर के बाद डिस्चार्ज डिस्चार्ज कन्वेयर के पास चला जाएगा, ठीक है। तो इसमें नीचे से कुछ भी नहीं रहता, ये पूरा ही रेगुलर रहता है, इसमें कहीं भी कोई भी स्पेसिंग नहीं रहता बॉटम ऑफ the bucket में, ठीक है। जिस तरीके के हमारा cell cell type of bucket में था कि नीचे में उसका स्पेसिंग था, वहाँ पर खुला हुआ था, उसमें जाली लगा हुआ था, इसमें कुछ भी नहीं रहता, ये पूरा ही कॉम्पैक्टेड रहता है। प्लस इसका कैपेसिटीज भी ज़्यादा रहता है, उसमें क्या होता है, मटेरियल फ्री फॉल होता है, कहाँ पे, हॉपर में होता है, ठीक है, हॉपर में फ्री फॉल होता है, उसके बाद कहाँ जाता है, बूम कन्वेयर के बाद, बूम कन्वेयर के पास जाता है, और लेटर ऑन फिर वो discharge conveyor, main belt conveyor और होते हुए Spreader या stacker depending upon the ore और ओबी, ठीक है। तो ये आप अच्छी तरीके से समझ गए, ठीक है, cellless cell type of conveyor समझ गए, डिफरेंस समझ गए इसमें। और और क्या है, cell type bucket has individual discharge, यहाँ पे लिखा हुआ जो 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 हम बोले, cell type bucket has individual discharge.
Individual discharge chute to discharge material onto a conveyor unit via slope seat, ठीक है, स्लोप सीट के माध्यम से चला जाएगा। बकेट के नीचे में जाली लगा रहता है, ठीक है, ये पहचान हो गया किसका, सेल टाइप बकेट का और, अ, between the cellless type bucket, ठीक है, ये दोनों के बीच में पहचान है कि इसका सेल टाइप का बकेट का नीचे में जाली लगा हुआ रहता है, बकेट का खुला हुआ रहता है, इसलिए जाली, अ, जाली लगा, जाली लगा दिया जाता है उसमें, ठीक है, और ये रेगुलर रहता है। तो और bucket wheel excavator are mounted on rail और क्रॉलर, ठीक है, हमने पिछले क्लास में देखा है रेल माउंटेड और क्रॉलर माउंटेड। तो रेल माउंटेड जो रहेगा वो क्या करेगा, रेल पर ही चलेगा, ठीक है। आज हम इसके बारे में देखेंगे तो आपको थोड़ा फील भी आ जाएगा, वीडियोस वगैरह भी जब देखेंगे और थोड़ा सा जब हम रेल पर देखेंगे कि किस तरीके से माउंटिंग रहता है तो आपको अच्छी तरीके से फील आ जाएगी। तो रेल माउंटेड और या फिर क्रॉलर माउंटेड दोनों ही रहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्या बोल रहा है कि bucket, but crawler mounted bucket wheel excavator have increased flexibility, ठीक है, वो आपको समझ में आ जाएगी जब आप देखेंगे। और both surface miner and bucket wheel excavator can be used for selective and thin mining, ठीक है, ये आपने देखा अच्छी तरीके से। In order to remove continuously waste parting or mineral seams of minor thickness selectively, the excavator adopts lateral block method, ठीक है। तो आपको बार, आपको इसके बारे में बताया भी गया है कि, अ, कि, कि अगर कंटिन्यूअसली अगर हम वेस्ट पार्टिंग्स को यूज, अ, रिमूव करना चाहते हैं या फिर वो जो पार्टिंग हमारा है सीम का वो अगर पतली है उससे हम रिमूव करना चाहते हैं वहां से, that is extract करना चाहते हैं अगर सीम का सीम है वहां पे, तो हम क्या करते हैं कि वहां पे लेटरल ब्लॉक मेथड यूज करते हैं, ठीक है। लेटरल ब्लॉक मेथड किस तरीके से यूज करते हैं आपने अच्छी तरीके से पढ़ा है, ठीक है। Hard OBs are blasted before excavation by bucket wheel excavator, ठीक है। जो हार्ड ओबीज रहेगा उसको हम लोग प्री ब्लास्टिंग कर देंगे, ठीक है, पहले ही ब्लास्ट कर देंगे, उसके बाद उसमें बकेट व्हील एक्सकेवेटर को डिप्लॉय करेंगे, ठीक है, एक्सकेवेशन के लिए। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, lignite also known as brown coal, lignite को हम ब्राउन कोल भी बोलते हैं। लफिंग अरेंजमेंट, लफिंग अरेंजमेंट को आप समझिए जैसा कि होस्टिंग होता है, ठीक है। होस्टिंग जिस तरीके से हमने, हमने अभी तक देखता आया है, इसमें क्या बोलता है <clears throat> drag line में देखा है हमने, बकेट व्हील का, बकेट व्हील बोल रहा हूँ, ये रोप सोवेल में देखा है हमने, डीपर सोवेल में देखा है, ठीक है, बैको सोवेल में देखा है। तो उसमें क्या देखा था, होस्टिंग देखा था। तो होस्टिंग का मतलब क्या होता है, ऊपर उठाना या फिर लोअर डाउन करना, ठीक है। ये दोनों को हम क्या बोलते थे, होस्टिंग, मतलब होस्टिंग तो होस्टिंग का मतलब ही होता है उठाना, ठीक है। तो होस्टिंग हम लोग बोलते थे उठाना को बोलते हैं होस्टिंग, जब वो उठाता था बकेट को तो उसको होस्टिंग बोलते थे, ठीक है। तो यहाँ लफिंग अरेंजमेंट का मतलब भी वही है कि ऊपर और नीचे जो वो अपने बूम को करता है, ठीक है, तो उसको हम लोग बोल देते हैं लफिंग अरेंजमेंट, ठीक है। तो ऊपर और नीचे जो अपना बूम को करता है उसको हम लोग बोलते हैं लफिंग अरेंजमेंट। और किसके माध्यम से करता है, वो दो, दो तरह का मीडियम से करता है, चाहे वो हाइड्रोलिक सिलेंडर हो, ठीक है, हाइड्रोलिक सिलेंडर बूम, बूम से लगा होगा तब वो करेगा लफिंग अरेंजमेंट, या फिर वो मेटल केबल से करता है, मेटल केबल से करता है तो उस मैकेनिज्म को क्या बोलते हैं, उस मैकेनिज्म, उस मैकेनिज्म को बोलते हैं विंच मैकेनिज्म, ठीक है, W I N C H winch mechanism. Winch mechanism के माध्यम से, विंच मैकेनिज्म के माध्यम से वो, वो क्या करता है कि <clears throat> जो बूम का लोअर डाउन या ऊपर जब वो उठाता है तो विंच, विंच मैकेनिज्म के माध्यम से करता है। विंच मैकेनिज्म मतलब कि मेटल केबल कनेक्टेड होते हैं बूम से, ठीक है। या फिर अगर वो हाइड्रोलिक सिलेंडर से कर रहा है तो दो हाइड्रोलिक सिलेंडर नीचे की तरफ लगे होते हैं बूम को, जो वो, जो कि उसे पुश करता है ऊपर में या फिर लोअर डाउन करता है, ठीक है। तो दोनों ही कंडीशन हमने समझ लिया, लफिंग अरेंजमेंट किस किस तरीके से हो सकता है, विंच मैकेनिज्म से भी हो सकता है या फिर हाइड्रोलिक सिलेंडर से भी हो सकता है, ठीक है। तो ये पेज, पेज खत्म हो गया। नेक्स्ट पेज में देखते हैं क्या है।
लफिंग अरेंजमेंट बताया है और स्लूइंग नहीं बताया, ठीक है। स्लूइंग के बारे में हम जानते हैं थोड़ा, ठीक है। एक जो मूवमेंट आता है वो आता है slewing, S L E W I N G, ठीक है। स्लूइंग ये बकेट व्हील एक्सकवेटर का टर्म है, ठीक है, बकेट व्हील एक्सकवेटर में यूज होता है। तो स्लूइंग क्या होता है, तो जैसे ही हम लोग स्विंग करते थे, ठीक है, स्विंग करते थे, swing is a rotary motion, ठीक है, रोटरी रोटेशन करते थे उसमें। तो स्विंग मतलब क्या होता था कि हॉरिजॉन्टल एक्सिस पे हम घूमते थे, ठीक है, 360 डिग्री घूमते थे इसमें इन, इन केस ऑफ शॉवेल्स, ठीक है, ड्रैग लाइंस के केस में। तो उसी तरह होता है यहाँ स्लूइंग का बोलने का मतलब है जब ये, जब ये रोटेट करता है, जब ये मूव करता है, ठीक है, तो ये 360 डिग्री भी मूव कर सकता है अगर इसके साथ मोबाइल बेल्ट कन्वेयर अटैच ना हो, ठीक है, हमने देखा भी था पिछले, पिछले क्लास में। और अगर 360 डिग्री ये मूव नहीं कर पाएगा जब इसके पास मोबाइल बेल्ट कन्वेयर अटैच्ड रहेगा तो ये मूव नहीं कर सकता, वो हिंड्रेंस दे देता है इसे, ठीक है। तो आप खुद भी सोच सकते हैं कि कोई भी चीज़ अगर है जैसे कि पीछे से ये इसका कनेक्शन है तो ये मूव कैसे कर सकता है, ये मूव ही नहीं कर पाएगा 360 डिग्री। और अगर ये फ्री है, पीछे से कनेक्शन नहीं है, तो आराम से टर्न टेबल कर लो, ये 360 डिग्री मूव कर सकता है। तो उसी मूवमेंट को हम लोग बोल देते हैं स्लूइंग मूवमेंट, ठीक है। In case of hydraulic shovels में या फिर ड्रैग लाइन में हम क्या बोलते हैं, स्विंग बोलते हैं, और बकेट व्हील एक्सकैवेटर में S L E W I N G slewing बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है ये इस, इस पेज में जो था हम देखते हैं, इसमें क्या बोल रहा है कि boom can be moved up and down by plus minus thirty degree, ठीक है। तो ये कोई <clears throat> fix नहीं है, <clears throat> ठीक है, ये कोई फिक्स नहीं है। ये क्या है कि angle of repose of the material पर डिपेंड करेगा। ये बोलने का मतलब इसका ये है कि ये बोलना चाह रहा है कि कन्वेयर जो उसका कन्वेयर बोल रहा हूँ, बूम, बूम जो है, बूम को वो प्लस माइनस थर्टी डिग्री उठा सकता है, ठीक है, नीचे भी कर सकता है तीस डिग्री या फिर ऊपर भी कर सकता है। तो ज्यादा ऊपर अगर करेगा तो इसका ऊपर जो मटेरियल फ्लो हो रहा है, जो यहाँ पर फ्लो मीन्स कैरी, कैरिड आउट हो रहा है, ठीक है, कन्वेयर बेल्ट के थ्रू, तो वो, वो जो मटेरियल रहेगा वो गिरना शुरू हो जाएगा, स्पिलेज होगा उसमें, ठीक है। <clears throat> तो स्पिलेज से बचाने के लिए क्या होता है कि उसका एंगल ऑफ रिपोज पर डिपेंड कर जाए कि एंगल ऑफ मटेरियल, जो एंगल ऑफ रिपोज उस मटेरियल का कितना है, ठीक है, एंगल ऑफ रिपोज उस मटेरियल का कितना है, इस बात पर भी डिपेंड करेगा। और यहाँ पर एक रफ लिख, लिख दिया गया प्लस माइनस थर्टी डिग्री, ठीक है। तो ये हर केस में वैलिड, वैलिड नहीं रहेगा, वो डिपेंड करेगा मटेरियल के ऊपर, ठीक है। लेकिन अगर नेगोशिएट करना है आपको, अगर आपको इससे ज़्यादा यूज़ करना है, यहाँ पर लिखा गया है कि अगर 30 डिग्री से ज़्यादा आप यूज़ करना चाहते हैं कि हाँ मेरा जो बूम रहे वो 30 डिग्री से ज़्यादा उठे मेरा ऊपर, तो आप उस केस में क्या कर सकते हैं, वहाँ उस केस में आप हाई हाई एंगल कन्वेयर का यूज़ कर सकते हैं, that is sandwich type of conveyor का यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। सैंडविच टाइप ऑफ कन्वेयर हम लोग नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। कन्वेयर, कन्वेयर की जब हमारी क्लास रहेगी तो अच्छी तरीके से हम कन्वेयर बेल्ट के बारे में और हाई एंगल कन्वेयर के बारे में भी पढ़ेंगे, ठीक है। तो for negotiating angle of inclination से more than thirty degree to forty degree sandwich type of conveyor is used, that is high angle type of conveyor, ताकि स्पिलेज ना हो, दोनों तरफ से वो है ना पकड़े रहता है मटेरियल को, तो स्पिलेज नहीं होने देता, ठीक है। तो <clears throat> for negotiating spillage of material we can use sandwich type of conveyor that is high angle type of conveyor. ठीक है, तो इसके बारे में हमने जान लिया कि ज़्यादा हम ऊपर अगर करेंगे, ठीक है, लफिंग अरेंजमेंट में ज़्यादा इंक्लाइन से उठाएँगे तो मटेरियल का गिरने का संभावना है। ठीक है, फ्रॉम the horizontal यहाँ पर बताया गया तीस डिग्री प्लस माइनस यूज कर सकते हैं। ठीक है, next permissible working slope for bucket wheel excavator is six degree to nine degree. ठीक है, तो परमिसिबल स्लोप जो रहेगा इसका वर्किंग का वो six degree to nine degree रहेगा। तो हमने बकेट व्हील एक्सकेवेटर को भी देखा और इसके साथ साथ कंसेप्ट भी लिया, किसका, Spreader का कंसेप्ट लिया, Stacker का कंसेप्ट लिया और <clears throat> Reclaimer का लिया और Stacker कम Reclaimer के बारे में भी थोड़ा सा जाना। <clears throat> ठीक है, Stacker कम Reclaimer के बारे में भी थोड़ा सा जाना। ठीक है, तो आइए हम डिटेलिंग में इन चारों के बारे में देख लेंगे। ठीक है, चारों का नाम एक बार यहाँ पर लिख देते हैं। ठीक है, चारों का नाम लिख लेते हैं जो आज हम पढ़ने वाले हैं। ठीक है, जो आज हम पढ़ने वाले हैं, तो फर्स्ट यहाँ पर जो दिया हुआ है यहाँ Stacker है। ठीक है, Stacker है, Stacker. ठीक है, Stacker का यूज हम लोग कहाँ पे कर लेते हैं, Stacker का यूज हम लोग ओर का हैंडलिंग में करते हैं। ठीक है, तो bucket wheel excavator, main belt conveyor और Stacker. ठीक है, ओर के केस में। सेकेंड क्या होता है, Spreader. Spreader के बारे में भी हमने जाना था, bucket wheel excavator, next main belt conveyor, उसके बाद डंप यार्ड में चला जाएगा। ठीक है, डंप यार्ड में चला जाएगा हमारा क्या Spreader, डंप यार्ड में अगर, अगर हमारा जा रहा है जो मटेरियल कैरिड आउट हो रहा है, ठीक है, वो अगर डंप यार्ड में जा रहा है that is OB है, तो Spreader उसको हैंडल करेगा। ठीक है, थर्ड क्या था, थर्ड था हमारा Reclaimer. Reclaimer का काम, काम क्या है, Reclaimer का काम ये है कि अगर माइंस में रिक्लेमेशन चलती है, ठीक है, रिक्लेमेशन का जब समय आता है तो हम क्या करते हैं कि जहाँ डंप यार्ड होता है वहाँ पर Reclaimer मशीन लगाते हैं, जो कि एकदम हूबहू देखने को, देखने में होता है बकेट व्हील एक्सकेवेटर की तरह, और वहाँ से वो अपने बकेट में मटेरियल लोड करता है और वो फिर कहाँ पे गिराता है, बूम कन्वेयर में गिराता है, और बूम कन्वेयर के माध्यम से वो, वो कहाँ जाता है फिर डिस्चार्ज कन्वेयर में, और डिस्चार्ज, डिस्चार्ज कन्वेयर के बाद कहाँ जाता है वो मेन बेल्ट कन्वेयर में, और मेन, मेन बेल्ट कन्वेयर के होते हुए वो, वो कहाँ पे चला जाएगा फिर माइंस में चला जाएगा। ठीक है, क्योंकि वो बैकफिलिंग करेगा वहाँ पे। ठीक है, तो वहाँ पर वो <clears throat> फिर से वो मटेरियल को डंप करना स्टार्ट करता है जब माइंस का रिक्लेमेशन जब होना स्टार्ट होता है, तो वहाँ पर Spreader का यूज हम लोग करते हैं। ठीक है, तो Reclaimer हमारा कहाँ जाता है, डंप यार्ड में आ जाता है, और Spreader उस समय कहाँ चला जाता है, Spreader हमारा चल जाएगा माइन साइड में। ठीक है, क्योंकि जो भी वॉइड हम लोग क्रिएट, क्रिएट किए हैं उसको फिर फिलअप भी करना है। ठीक है, तो रिक्लेमेशन प्रोसेस में Reclaimer का यूज हम लोग डंप यार्ड में करते हैं, और डंप यार्ड से जो भी मटेरियल होता है, जो भी ओबीज होता है, वो Spreader के थ्रू माइंस में स्प्रेड होती है और फिर वो फिल्ड अप होती है। ठीक है, और कहाँ यूज करते हैं हम Reclaimer का, Reclaimer का हम लोग यूज कर लेते हैं जैसे पावर प्लांट में हो गया। पावर प्लांट में का केस में क्या होता है कि जैसे Stacker, ठीक है, जो हमारा Stacker से क्या किए थे हम पावर प्लांट में, लिग्नाइट कोल्स का एग्जांपल लेते हैं, तो लिग्नाइट कोल है या फिर कोल है, उसको स्टैक करके रख रहे थे। ठीक है, स्टैक कर करके रख रहे थे। कहाँ से कोल आ रहा था, कोल आ रहा था हमारा माइन से, माइंस का थ्रू कहाँ गया था, main belt conveyor, main belt conveyor के बाद कहाँ गया था, Stacker पर गया था। Stacker फिर कहाँ पर स्टॉक यार्ड में यूज होता है Stacker. ठीक है, स्टॉक यार्ड में वो स्टैक कर करके रखता है। ठीक है, वीडियो आप देखिएगा तो अच्छी तरीके से समझ में आएगा। ठीक है, बस आप सुनते जाइए यहाँ से, और वीडियो जब आएगा तो आपका सारा चीज क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो एज फॉर एग्जांपल जो हमने यहाँ हमने यहाँ पर लिया था पावर प्लांट में, तो पावर प्लांट में स्टैकर का स्टैकर को लगा के रखते हैं। फिर जैसे ही माइंस से बकेट व्हील एक्सकावेटर के द्वारा मेन बेल्ट कन्वेयर के द्वारा जैसे ही स्टैकर के पास कोल पहुँचता है, ठीक है, तो वो क्या करता है, फिर स्टॉकी यार्ड जो होता है पावर प्लांट का, जहाँ पर वो 10 दिन, 15 दिन, 40 दिन, ठीक है, तीस तीस दिन का स्पेसिंग जो होता है, जो वो स्टॉक में रखते हैं कोल को, तो वहाँ स्टैकर फिर उसको चेवरन शेप में या फिर कोन शेप में स्टैक कर करके रख देते हैं, ठीक है। तो बाद में जब उसका यूज करना होता है तो Reclaimer का मदद से उसका यूज किया जाता है फिर, ठीक है। बिजली बिजली बनाने में जो यूज होता है, जो कि पानी वगैरह को हीट किया जाता है, पानी का हीट से क्या होता है, स्टीम बनता है, स्टीम से क्या होता है, टरबाइन रन होता है, टरबाइन रन होने के बाद क्या होता है, बिजली का उत्पादन होता है, ठीक है, और हमारे आपके घर में बिजली पहुँचता है, ठीक है। तो अगर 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 मान लीजिए कि माइंस में कुछ डिस्प्यूट हो जाता है और कोयला अगर नहीं मिलता है, तो हमारे और आपके घर में क्या होगा, बिजली कट जाएगी, ठीक है, बिजली नहीं रहेगी। तो बिजली आपके और हमारे घर में हमेशा ही मौजूद रहती है, ट्वेंटी फोर आवर तक रहती है, ठीक है। तो वो किस कारण हो पाता है कि क्योंकि वो लोग स्टॉक यार्ड बना के रखते हैं, पावर प्लांट वाले चालीस दिन, तीस दिन, पंद्रह दिन जो भी होता है वो लोग स्टॉक यार्ड बना के रखते हैं। स्टॉक यार्ड में क्या होता है, कोल स्टैक करके रखा जाता है with the help of stacker, ताकि जब भी डिसकंटिन्यूअस हो सप्लाई फ्रॉम the mine, हम वहाँ से जो स्टॉक यार्ड है वहाँ से यूज कर सके कोल का, और हमारा जो प्रोडक्शन है, इलेक्ट्रिसिटी का जो उत्पादन है वो बरकरार रहे और हमारे और आपके घर में बिजली हमेशा रहे ट्वेंटी फोर आवर, ठीक है। तो इसका यूज हम लोग करते हैं, स्टॉक यार्ड बनाते हैं और Stacker का मदद से उसको स्टैक कर करके रखते हैं वहाँ पे, ठीक है। तो ये चीज हमने अच्छी तरीके से देखा Stacker के बारे में भी, ठीक है, और Spreader के बारे में भी और Reclaimer के बारे में भी, ठीक है। एक, एक इक्विपमेंट और बच गया, ठीक है। एक इक्विपमेंट का नाम क्या है, उस इक्विपमेंट जो चौथा इक्विपमेंट है वो हमारा है Stacker, ठीक है, Stacker कम Reclaimer, ठीक है, Stacker कम Reclaimer. यहाँ पे Spreader कम Reclaimer नहीं आता, ये इसमें क्या आता है, Stacker कम Reclaimer आता है, ठीक है। तो ये भी हम लोग हम लोग यूज कर सकते हैं कहाँ पे, इसको हम लोग यूज कर सकते हैं पावर प्लांट में यूज हम लोग कर सकते हैं। पावर प्लांट में एक ही मशीनरी दोनों काम करती है, ठीक है, स्टैकिंग का भी काम करती है प्लस Reclaimer का भी काम करती है, ठीक है। किस तरीके से काम करती है ये हम देखेंगे, ठीक है। अभी आपने सिर्फ इतना इत, इत, इतना जान लिया कि जो दोनों ही काम करता है, Stacker का भी काम कर देता है और Reclaimer का भी काम कर देता है, उसको हम लोग बोलते हैं Stacker कम Reclaimer, ठीक है। तो चार मशीनरीज के बारे में आज हम पढ़ेंगे और, और मोर और लेस आपने आज सबके बारे में जान भी लिया, थोड़ा सा ब्रॉडली हम लोग इसके बारे में जानेंगे, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल हम Stacker का फिगर देख लेते हैं, उसके बाद इसके बारे में पढ़ेंगे। ये देखिए Stacker, ठीक है, ये Stacker है, ठीक है। क्या होगा कि बहुत दूर से आ रहा होगा, माइंस से ही आ रहा होगा, ये लाइम स्टोन है, ठीक है, ये लाइम स्टोन है, ये लाइम स्टोन क्या है कि माइंस से आ रहा है, माइंस से होते हुए ये क्या हो रहा है, यहाँ पे जमा होगा, ठीक है। ये समझ लीजिए स्टॉक यार्ड है, ठीक है, प्लांट है यहाँ पे, तो यहाँ पर लाइम स्टोन का यूज होगा, तो यहाँ पे स्टैकिंग, यहाँ पे स्टैक कर करके रखा जा रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर कोई भी देखिए बकेट व्हील एक्सकावेटर जैसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो ये क्या हुआ, सिर्फ Stacker है, Stacker कम Reclaimer नहीं है। अगर Stacker कम Reclaimer होता तो क्या होता, यहाँ पर बकेट रहता, ठीक है, इसका, इसका इसके पास बकेट लगा हुआ रहता, ठीक है, बकेट लगा हुआ रहता, भले इसका यूज नहीं होता अभी, ये जो अगर Reclaimer होता तो इसमें बकेट लगा हुआ रहता, लेकिन जब स्टैकिंग का काम करता तो सिर्फ ये बेल्ट कन्वेयर वर्क करता, फॉरवर्ड डायरेक्शन में चलता बेल्ट कन्वेयर इस साइड में, क्योंकि माइंस से ये जो हमारा लाइमस्टोन है ये आ रहा है, ठीक है। लेकिन जब यही वाला लाइमस्टोन को यूज करना रहता प्लांट में, ठीक है, तो, तो क्या होता कि बकेट व्हील एक्सकावेटर, अब इस, ये, ये वाला जो बना हुआ हीप है, यहाँ पर हीप अगर बन जाता, बहुत बड़ा हीप बन गया है, कौन टाइप से रखा हुआ है अगर तो, ठीक है, तो यहाँ पर हीप बन गया है, तो फिर यही बकेट क्या होता है, इसी में पेनिट्रेट करके जो लाइमस्टोन है वो बेल्ट कन्वेयर पर डालता और बेल्ट कन्वेयर का डायरेक्शन क्या हो जाता है, इस तरह हो जाता है। Stacker का केस में कैसा था, माइन से आ रहा था तो उस समय ये ये यहाँ पर स्टैकिंग कर रहा था, तो ये डायरेक्शन किसका है, जब स्टैकिंग कर रहा है, ठीक है, जब स्टैकिंग कर रहा है, जब स्टैकिंग कर रहा है। लेकिन जब ये रिक्लेम करेगा तो इसका डायरेक्शन क्या हो जाएगा, ये इस तरह का डायरेक्शन हो जाएगा। कब, जब ये रिक्लेम करके यूज में लाएगा मटेरियल को जो यहाँ पर स्टैक्ट किया हुआ, ठीक है, तो ये Reclaimer का काम हो जाएगा, ठीक है। तो ये अगर Stacker कम Reclaimer होता तो इसमें एक बकेट व्हील, बकेट व्हील लगा हुआ होता, जो कि रिक्लेम, रिक्लेम के, जब इसे रिक्लेम करना होता, ठीक है, जब इसे यूज करना होता मटेरियल को, यहाँ जो लाइमस्टोन है जब उसे यूज करना रहता तब उसे यूज किया जाता, अगर ये बकेट, अगर ये Stacker कम Reclaimer होता, ठीक है। तो आप जो सिंपल सा डिफरेंस है वो आप समझ गए, ठीक है। लेकिन ये अभी क्या है, ये सिर्फ Stacker है, ठीक है, क्योंकि इसमें बकेट व्हील लगा हुआ नहीं है, ठीक है। आगे आप, आपको सब कुछ ही समझ में आ जाएगी, अब बस LECTURE के साथ बने रहिए, ठीक है। तो Stacker के बारे में हमने देखा, और भी कुछ डायग्राम है तो देख लेते हैं, ठीक है। तो Stacker के बारे में यहाँ पर लेबल डायग्राम के माध्यम से दिखाया गया है। यहाँ पे आ, क्या बोल रहा है, यहाँ पर देखिए और है, ठीक है, दो तरीके का है, दोनों साइड में स्प्लिट होके माइन से ही आ रहा है, मतलब समझिए यहाँ से बेल्ट कन्वेयर हो गया, इधर से बेल्ट कन्वेयर से आ रहा है, फिर दोनों जगह स्प्लिट हो जा रहा है, इधर भी इधर भी, और हिप बना रहा है, ठीक है, कोन जैसा हिप बना रहा है यहाँ पर, और रोप के माध्यम से यहाँ पर इसको कंट्रोल, कंट्रोल्ड किया गया, ठीक है, रोप के माध्यम से इसे पकड़ के रखा गया है, ठीक है। तो डिस्चार्ज भी हो रहा है यहाँ से, आप अच्छी तरीके से दे रहा है, रेल माउंटेड है, ठीक है, रेल माउंटेड, ठीक है, रेल माउंटेड हम अच्छी तरीके से देखेंगे फिगर में। ये हमारा लेवल डायग्राम था, आपने देख लिया, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट फिगर में चलते हैं। ये देखिए रेल माउंटेड कैसा होता है, ठीक है, पटरी होता है, ठीक हमारा ट्रैक जैसा होता है, ठीक है, ट्रैक, ट्रैक है यहाँ पर ट्रेन का चक्का जैसा, यहाँ पर चक्का है, यहाँ पर ट्रैक, ठीक है, मिडिल में इसका रहता है, इस साइड भी चक्का रहेगा, इस साइड भी चक्का रहेगा, दोनों साइड ही चक्का रहेगा, ठीक है। तो रेल, रे, रेल माउंटेड आपने देख लिया, ये क्रॉलर माउंटेड भी हो सकती है, लेकिन यहाँ पर रेल माउंटेड है, ठीक है। और हम थोड़ा सा रेल माउंटेड का फिगर देखते हैं, ठीक है, ये देखिए रेल माउंटेड है इसका, ठीक है, ठीक है। तो हमने ठीक है, तो हमने Stacker के बारे में जान लिया, ठीक है, Stacker के बारे में अच्छी तरीके से जान लिया हमने। अब इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, ठीक है, Stacker के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं।
क्या लिखा गया Stacker में? Stacker is a large machine used in bulk material handling, ठीक है। Stacker एक लार्ज मशीन है, ठीक है, used in bulk material handling, bulk material को हैंडल करने के काम में आता है, ठीक है। It's function is to pile, ठीक है, पाइल बनाकर रखना, चाहे कोन में हो चाहे चेवरॉन में, ठीक है। तो its function is to pile comma bulk material such as limestone ore coal onto a stock pile, ठीक है। यहाँ पे जितने भी नाम, नाम लिए गए सारे ही ओर है, ठीक है। तो आपको समझ में आ रहा होगा कि Stacker यूज होता है ओर्स के लिए, ठीक है, ओर्स के लिए यूज होता है, ओर्स मिनरल के लिए यूज होता है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट हम देखते हैं, a simple stacker can form two stock pile, ठीक है। एक सिंपल Stacker जैसे कि आपने लेवल डायग्राम में देखा था, तो वो दो स्टॉक पाइल बना सकता है, आइदर साइड, दोनों ही कन्वेयर जो बीच में रहेगा उसका आइदर साइड, लेफ्ट और राइट साइड दोनों साइड, ठीक है। और moves in two, two direction, ठीक है, ये सिर्फ दो डायरेक्शन में मूव करता है, ठीक है, horizontal along the rail, rail जो मूव करेगा, और वर्टिकल पर लफिंग अरेंजमेंट, ठीक है, लफिंग करेगा, सिर्फ ऊपर और नीचे, नीचे की तरफ जाता है, ठीक है। Stackers are used to stack in different pattern such as cone stacking and chevron stacking, ठीक है, कोन स्टैकिंग या फिर चेवरॉन स्टैकिंग। नेक्स्ट <clears throat> लफिंग यहाँ पे लिख दिया गया, रेजिंग और लोअरिंग। एग्जाम्पल भी दे दिया गया यहाँ पे Stacker का, ठीक है, Stacker का एग्जाम्पल दे दिया गया। Stacker used in coal stock yard, ठीक है, एग्जाम्पल लिया गया कि कोल स्टॉक यार्ड का लिया गया for stacking coal in reserve in case supply of coal from the mines discontinues, ठीक है। बोल रहा है कि Stacker को यूज किया जा रहा है यहाँ पे कोल स्टॉक यार्ड में फॉर स्टैकिंग कोल, कोल को स्टैक करके अच्छी तरीके से रखने के लिए इन रिजर्व, रिजर्व में, ठीक है, in case supply of coal from the mines is discontinuous, अगर supply of the coal from the mines is discontinuous तो इस केस में क्या होगा कि उसे रखा जा रहा है स्टोर करके ताकि हम लोग यूज कर सके पावर प्लांट में बिजली का उत्पादन करने के लिए, ठीक है। So they stacked coal in stock yard and at the time of use they reclaimed by hand reclaimer from the stock yard, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको बता दी गई है, ठीक है। तो आपका Stacker क्लियर हुआ। अब हम चलते हैं किस पर, नेक्स्ट टॉपिक हमारा क्या है फिर देख लेते हैं, हमारा Spreader है, ठीक है। तो Stacker और Spreader में कोई खास अंतर है नहीं, एक हम लोग यूज कर ले रहे हैं ओबी में तो उसके हम लोग Spreader बोलते हैं, और हम मिनरल में यूज कर रहे हैं तो उसे Stacker बोलते हैं, ठीक है। तो Spreader के बारे में पढ़ते हैं, ठीक है। पढ़ने से पहले थोड़ा सा डायग्राम भी देख लेते हैं, ठीक है। <clears throat> ये देखिए, सबका वीडियो भी देखेंगे, ठीक है। ये देखिए, ये आपका Spreader है, ठीक है। यहाँ भी सेम केस है, यहाँ भी आपका बकेट व्हील लगा हुआ नहीं है, ठीक है, यहाँ भी आपका बकेट व्हील लगा हुआ नहीं है, नहीं तो इसके केस में तो नहीं, नहीं यूज होता, लेकिन यहाँ पर बकेट व्हील लगा हुआ नहीं है, नहीं तो फिर ये Reclaimer का भी काम कर पाता, ठीक है। तो ये हमारा Spreader है, स्प्रेडिंग कर रहा है यहाँ पर डंप यार्ड, ठीक है। ये देखिए, ये स्प्रेडिंग कर रहा है, यहाँ पर बकेट व्हील नहीं है, यही इसका डिफरेंस है, ठीक है। समझ में आएगा यहाँ से कि ये बकेट व्हील लगा हुआ नहीं है, यहाँ पे स्प्रेडिंग कर रहा है, यहाँ पे, ठीक है, स्प्रेडिंग कर रहा है, ये Spreader है।
ठीक है, तो स्प्रेडिंग करने का डायरेक्शन भी समझ में आ रहा होगा आपको यहाँ से कि मटेरियल इधर से आ रहा है, ठीक है, फिर ये इधर से चढ़ रहा है यहाँ से, फिर ये इसको, ये इसके ऊपर, ये इधर से आके यहाँ से डिस्चार्ज कर रहा है इसके ऊपर, ठीक है, डिस्चार्ज कर रहा है इसके ऊपर, फिर ये जो उसका डंपिंग साइट है वहाँ पर डंप कर रहा है। ठीक है, तो Stacker का आप वे, वे देख लें किस किस तरीके से जाता है। ठीक है, इसमें भी आपका यहाँ काउंटर, काउंटर बैलेंस होता है। ठीक है, लफ, ये लफिंग अरेंजमेंट जब करेगा तो इसका काउंटर बैलेंस काम में आएगा। ठीक है, तो Spreader का आपने फोटोज वगैरह देख लिए। ठीक है, अब हम थोड़ा सा पढ़ लेते हैं Spreader के बारे में। ठीक है, Spreader क्या, क्या कहता है, चलिए देखते हैं। Spreader क्या बोल रहा है। Spreader बोलता है यहाँ कि bucket wheel excavator are used for continuous overburden. ठीक है, बकेट व्हील एक्सकेवेटर यूज किया जा रहा है continuous overburden of removal in surface mining application, सही है। They use their cutting wheels to strip away a section of earth. ठीक है, ये तो बकेट व्हील के बारे में हो गया। और क्या बोल रहा है Spreader का क्या हिसाब है, Spreader क्या, क्या कहना चाह रहा है। नेक्स्ट, नेक्स्ट स्टेंजा में क्या है, the overburden is then delivered to the discharge boom which transfer the cut earth to the main conveyor. ठीक है, यहाँ तो मेन कन्वेयर के बारे में हो गया, ऊपर में बकेट व्हील के बारे में हो गया। ठीक है, थर्ड स्टेंजा क्या बोल रहा है, थर्ड स्टेंजा में है the main conveyor transfers the OB to the spreader. ठीक है, ओबी ट्रांसफर करता है Spreader को, which then scatters the overburden at the dumping ground in an orderly and efficient manner. ठीक है, वो, अ, क्या कर रहा है कि, अ, फर्स्ट में, अ, बीडब्ल्यूई के बारे में बोला, उसके बाद मेन बेल्ट कन्वेयर के बारे में बोला, उसके बाद बोल रहा है कि मेन बेल्ट कन्वेयर ट्रांसफर कर देता है Spreader को, फिर Spreader क्या करता है एफिशिएंटली मैनर में उसे स्प्रेड कर देता है इन डंपिंग यार्ड। ठीक है, यहाँ पर एग्जाम्पल भी लिया गया। एग्जाम्पल में क्या बोल रहा है, a bench comprise of suppose, तो पढ़ लिए थे हम लोग, 1400 लीटर का बीडब्ल्यू था। ठीक है, system of 2 metre, 2 metre का बेल्ट कन्वेयर था, Spreader में यूज करा था, उसका कैपेसिटी 11,000 टन पर आवर था। ठीक है, spreading of OB in dump yard. ठीक है, तो इसको तो हम लोग पढ़ ही लिए थे। <clears throat> ठीक है, समझ लिया Spreader के बारे में। इतनी बार डिस्कस हो गई कि आपको Spreader घूम रहा होगा दिमाग में, हाँ सर Spreader समझ में आ गया। चलिए सही है, तो Spreader आपको अच्छी तरीके से समझ में आ गया। हम Reclaimer देख लेते हैं। Reclaimer से पहले हम डायग्राम देखेंगे। ठीक है, Reclaimer में, Reclaimer से पहले हम डायग्राम को देख लेते हैं। ये डायग्राम देखते हैं। तो इसमें क्या दिखाया जा रहा है कि यहाँ पर बकेट व्हील लगा हुआ है। अभी तक Stacker था, Spreader था, किसी में भी बकेट व्हील नहीं था। आपको Reclaimer मिला, Reclaimer में बकेट व्हील आ गया। ठीक है, ये बकेट व्हील आ गया। अब Reclaimer का काम क्या है, सिंपली ये, ये, ये क्या करेगा, जो स्टॉक पाइल है, ठीक है, या फिर डंप यार्ड रहेगा, डंप यार्ड का जो स्टॉक पाइल रहेगा वहां पर सिंपली ये अपना बकेट को पेनिट्रेट करेगा। ठीक है, बूम कन्वेयर पर मटेरियल को डालेगा और भेज देगा माइंस में रिक्लेमेशन पर्पज के लिए। या फिर अगर पावर प्लांट में यूज हो रहा है तो ये जो मान लीजिए कोल है, तो कोल को यहाँ अप-, अपना जो बकेट है मटेरियल को, अ, अपना जो बकेट है ये इस कोल का, अ, कोल में पेनिट्रेट करेगा और फिर अपना बूम कन्वेयर में, ठीक है, इसे लोड करेगा और इसे जहां पर यूज होना है, ठीक है, पावर प्लांट में जहां पर भी यूज होगा उसे वहां पर भेज देगा। ठीक है, तो Reclaimer का काम आप समझ लिए, इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। ठीक है, यहाँ पर दिया गया है, स्कीमेटिक डायग्राम है, लेवल डायग्राम है, देख लेते हैं। ये सूट है, ठीक है, तो यहाँ से आएगा, ठीक है, यहाँ से हमारा कोल है तो कोल आ रहा है यहाँ से, ठीक है, कोल यहाँ से आ रहा है, कोल ये कोल यहाँ से आ रहा आ रहा, ये सूट है तो यहाँ से गिर जाएगा। ये कन्वेयर बेल्ट है, ठीक है, कन्वेयर बेल्ट, फिर ये चला जाएगा। इधर इधर इसको जाना है तो इस साइड में चला जाएगा, उधर जाना है तो साइड में चला जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ से आया, सिंपली यहाँ पे गिर गया, ठीक है। Stacker होता है कि स्टेप बाय स्टेप जाता है, हम देखेंगे उसे, ठीक है। वीडियो जब आएगी तब अच्छी तरीके से सारी चीज़ें दिखाई जाएगी। तो Reclaimer भी समझ गए आप क्या इसका इसका जो मतलब फ्लो ऑफ डायरेक्ट मतलब डायरेक्शन ऑफ फ्लो होगा इस साइड में, ठीक है। ठीक है, ये वाली देखिए Reclaimer है, ठीक है, पावर प्लांट में यूज़ हो रही है, ठीक है। इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं हम लोग। ये हमारा कोल का पाइल है, यहीं पर अपना जो ये बकेट व्हील है इसको इंसर्ट करेगा इसमें, ठीक है, मटेरियल में पेनिट्रेट करेगा और फिर लोड करेगा, अपना बूम कन्वेयर में लोड करेगा, फिर यहाँ से आके फिर देखिए यहाँ से डायरेक्ट नीचे नीचे गिरेगा और बेल्ट कन्वेयर है, ये सारा ही बेल्ट कन्वेयर है, ठीक है, दिख रहा होगा, ठीक है, बेल्ट कन्वेयर है सारा ही, ये देखिए बेल्ट कन्वेयर है, प्लस रेल लाइन भी दिख रहा होगा आपको यहाँ से। तो ये रेल लाइन है, पटरी है, ठीक है, ये बेल्ट कन्वेयर है, ठीक है, ये इस तरह, इस तरह का शेप का है, ठीक है, इस तरह का ट्रफ ट्रफ शेप में बेल्ट कन्वेयर लगा हुआ है, ठीक है। तो बेल्ट कन्वेयर कन्वे कर रहा है कोल को जहाँ भी यूज यूज होगा, क्योंकि ये पावर प्लांट है, ठीक है। और इसमें क्या आपको दिख रहा है, इसमें आपको काउंटर वेट वाला भी चीज़ दिख रहा है, ठीक है, काउंटर वेट आपको ये वाला काउंटर वेट है, ठीक है, ये हमारा क्या है, काउंटर वेट है, ये काउंटर वेट है। और ये किस काम में आता है, जब जब ये लफिंग अरेंजमेंट करेगा, लोअर डाउन या अप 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 करेगा, तो ये क्या होगा कि जैसे ये लोअर डाउन करेगा तो ये ऊपर की तरफ जाएगा काउंटर वेट, और जैसे ये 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 बकेट व्हील वाला जो बूम जो है, बूम हमारा जब ऊपर जाएगा तो ये काउंटर वेट नीचे की तरफ आएगा, तो बैलेंस रखेगा, ठीक है, मशीन्स को बैलेंस रखेगा, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ गई। इस फिगर में देखिए रेल रेल की पटरी साफ साफ दिख रही है, यहाँ पे आपको रेल की पटरी साफ साफ दिख रही है, ठीक है, रेल लाइन है, ट्रैक है, ठीक है, तो किस तरीके से ट्रैक पर चलता है, रेल पर चलता है, आपको पता चल रहा है, ठीक है, बीच में कन्वेयर बेल्ट रहता है, ठीक है, तीन तीन डायग्राम दे दिया गया है किस ठीक है, काउंटर वेट को यहाँ अच्छे से तरीके दिखाया गया, ठीक है, दिख रहा है, ठीक है। तो हमने Reclaimer के बारे में देखा, अब हम Reclaimer के बारे में थोड़ा सा पढ़ लेते हैं, ठीक है। क्या लिखा गया Reclaimer में, देखिए Reclaimer में क्या लिखा हुआ है, Reclaimer is a large machine used in bulk material handling, ठीक है। Reclaimer भी एक लार्ज मशीन है जो कि बल्क मटेरियल हैंडलिंग में यूज किया जाता है, क्योंकि वो कंटिन्यूअस नेचर का है, ठीक है। Reclaimer function is is to recover bulk material such as ores and OBs, ठीक है, ओर्स को भी हैंडल करता है और ओबीज को भी हैंडल करता है, ठीक है, दोनों को हैंडल करता है, ores and OBs from a stock pile, ठीक है। अगर स्टॉक यार्ड में है तो वो जो हमारा है ओर्स को ओर्स को हैंडल कर लेगा, और डंप यार्ड में है तो ओबीज को हैंडल कर लेगा, ठीक है। नेक्स्ट है reclaimer normally travels on a rail between stock pile, ये रेल, ये नॉर्मली रेल पर ट्रैवल करता है, ठीक है।
नॉर्मली लिखा है रेल पर, इसका मतलब ये नहीं कि क्रॉलर पर नहीं कर सकता, लेकिन रेल पर करता है normally. A bucket wheel reclaimer moves in three dimension. Bucket wheel reclaimer तीन डायरेक्शन में मूव कर सकता है, ठीक है। इसके बारे में तो हम लोग जानते भी हैं कि तीन डायरेक्शन कर सकता है। बकेट व्हील जो Reclaimer, जो बकेट व्हील एक्सकावेटर भी था वो तीन डायरेक्शन में मूव करता था। फर्स्ट यहाँ पर लिखा है कि horizontally along the rail, rail का जो, जो उसका डायरेक्शन है उसमें हॉरिजॉन्टली चलेगा। Next vertically by luffing arrangement, ठीक है, ऊपर नीचे कर सकता है। एंड स्लूइंग यहाँ पर लिखा हुआ है, तो स्लूइंग को हम लोग सिंपली समझेंगे स्विंग, ठीक है। स्लूइंग को हम लोग समझेंगे स्विंग से, जिस तरह का स्विंग कर रहा था, ठीक है, जिस तरीके से स्विंग करता है, 360 डिग्री मूव करता है, रोटेशन करता है, उसी तरह से स्लूइंग हो जाएगा, ठीक है। तो वो, ये भी तीनों ही मोशन हमने, हमने समझ लिया अच्छी तरीके से। और नेक्स्ट है इलेक्ट्रिकली पावर, ठीक है। तो जितने भी मशीनरीज जहाँ पर आपको दिखाई गई है, चारों machineries including bucket wheel excavator also, they are all powered by electricity, ठीक है, इलेक्ट्रिसिटी से पावर्ड होती है, सारे ही इलेक्ट्रिसिटी से पावर्ड होती है। नेक्स्ट, तो Reclaimer के बारे में आपने ज-, अ, अपने जान लिया। अब हम लास्टली देखते हैं, अ, अ, हमारा है Stacker cum Reclaimer, ठीक है। Stacker cum Reclaimer के बारे में जान लेते हैं, ठीक है। Stacker cum Reclaimer के बारे में हम जानते हैं, जान लेते हैं थोड़ा सा, ठीक है। तो ये जो मशीनरी आपको यहाँ पे दिख रही है, ठीक है, ये जो मशीनरी आपको दिख रही है, ये हमारा है Stacker cum Reclaimer, ठीक है। किस तरीके से ये Stacker cum Reclaimer है, क्योंकि हम किस तरीके से पहचानते हैं, ठीक है। अगर Reclaimer होता, सिर्फ, सिर्फ, सिर्फ Reclaimer होता तो क्या होता, ये वाला बकेट व्हील है, ठीक है, ये हमारा बूम कन्वेयर है, और सिंपली ये यहाँ से गिर जाता नीचे, ये सिंपली यहाँ से आता मटेरियल तो नीचे, नीचे की तरफ गिर जाता है यहाँ से, ठीक है, यहाँ से आता है मटेरियल और यहाँ से गिर जाता है, फिर कन्वेयर के थ्रू चला जाता है। लेकिन यहाँ आप देखिए क्या है, यहाँ आप देखिए यहाँ पे एक्स्ट्रा ये वाला दिया हुआ, ठीक है, ये, ये, ये वाला जो है ये एक्स्ट्रा में दिया हुआ, इस कन्वेयर के साथ अटैच्ड है इधर। इसका मतलब ये है कि माइन से कोयला आ भी सकता है या फिर, फिर इस रास्ते से होके ये इधर से जाएगा, ठीक है। कोयला आएगा तो यहाँ से रास्ते से होके ये <clears throat> फिर ये बूम, बूम कन्वेयर पे जाएगा, और बूम कन्वेयर के बाद ये यहाँ से स्टॉक पाइल में गिरेगा, ठीक है। तो दोनों का रास्ता ही समझ में आ गया आपको कि अगर स्टैकिंग करने का काम, स्टैकिंग करने के काम में भी आ रहा है यहाँ, यहाँ से ये वाला कन्वेयर के माध्यम से, ठीक है। तो आपको समझ में आ रहा होगा, आप भी, आप भी पहचानना सीख रहे होंगे कि इस Stacker को या फिर, अ, इस, अ, <clears throat> जो हमारा, अ, Reclaimer, अ, Stacker cum Reclaimer है उसको हम किस तरीके से पहचान सकते हैं, ठीक है। तो आप सिंपली यहाँ पे देख रहे हैं कि अगर सिंपली ये Reclaimer आता तो यहाँ से मटेरियल जाती, ठीक है, और सिंपली यहाँ से नीचे गिरता और इस कन्वेयर के माध्यम से चला जाता। लेकिन ये यहाँ पर Stacker है, ये हमें पता चल रहा है कि यहाँ से भी मटेरियल आ सकता है, ठीक है, आएगा इधर से और इधर से आके फिर इसमें ये गिरेगा और फिर यहाँ से गिर के ये यहाँ पर चेवरॉन या फिर कोन स्टैकिंग करना शुरू कर देगा, जमा करना शुरू कर देगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको यहाँ से समझ में आ रही है, ठीक है। ये कोल आपको दिख रहा है, कोल यहाँ पे स्टैकिंग किया जा रहा है, ठीक है, कोल यहाँ पे स्टैकिंग किया जा रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ समझ में आ रही है आपको। तो इसको हम, तो इस मशीनरी को क्या हम बोल लेते हैं, Stacker cum Reclaimer, Reclaimer, ठीक है। डायरेक्शन ऑफ, अ, फ्लो, फ्लो क्या रहेगा, Reclaimer अगर है, रि-, Reclaimer की तरह काम कर रहा है, ये, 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 ये मशीनरी तो दोनों की तरह काम कर सकता है, Reclaimer की तरह भी और Stacker की तरह भी। अगर ये Stacker की तरफ काम कर रहा है तो इसका जो डायरेक्शन ऑफ फ्लो रहेगा वो ऐसा रहेगा, क्योंकि माइन से आ रहा है, माइन से आके यहाँ स्टैक करना है, तो इसका डायरेक्शन ऑफ फ्लो, इसका जो उस समय बेल्ट कन्वेयर इस डायरेक्शन में चलेगा। अगर ये Reclaimer की तरह काम करेगा तो उस समय क्या होगा कि जो बेल्ट कन्वेयर रहेगा वो किस तरीके से चलेगा, Reclaimer की तरह। तो ये रिक्लेम कर रहा है, यहाँ से मटेरियल उठा के भेज रहा है, तो ये इसका जो डायरेक्शन ऑफ फ्लो रहेगा जो कन्वेयर बेल्ट का वो ऐसा रहेगा, ठीक है। तो दोनों ही समझ में आ गया आपको, Stacker कम Reclaimer, ये दोनों ही ये, ये एक मशीनरी दोनों काम कर सकती है, Stacker का भी और Reclaimer का भी, ठीक है। दोनों ही चीज आपको समझ में आ गया, किस तरीके से आइडेंटिफिकेशन करना है ये भी आप समझ गए, ठीक है। अब, अब थोड़ा सा एक बार देख लेते हैं कुछ छूटा तो नहीं, उसके बाद हम वीडियो की तरफ चलेंगे, ठीक है। फिर क्वेश्चन से जो बचा हुआ है बकेट व्हील एक्सकेवेटर का वो हम देखेंगे। यहाँ भी देखिए आपका कौन सा, ये, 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 ये आपका कौन सा मशीनरी है, ये आपका Stacker कम Reclaimer है, Stacker कम Reclaimer, Reclaimer, ठीक है। समझ में आ रहा होगा क्यों है, ठीक है, समझ में तो आ ही रहा होगा आपको। देखिए यहाँ से चढ़ रहा है, यहाँ से आएगा मटेरियल, यहाँ जाएगा, फिर इसमें ड्रॉप करेगा, स्टैकिंग कर रहा है, ये तो स्टैकिंग ही कर रहा है, यहाँ तो दिख भी रहा है आपको, ये देखिए स्टैकिंग कर रहा है, मटेरियल गिर रहा है, ठीक है, यहाँ तो आपको दिख भी रहा है आराम से, यहाँ मटेरियल गिर रहा है। तो जो डायरेक्शन ऑफ फ्लो जो है कन्वेयर बेल्ट का वो इस तरह से, ठीक है। तो ये आ रहा है, इधर से चढ़ रहा है, इसमें गिर रहा है मटेरियल, देखिए स्टैकिंग कर रहा है, ये Stacker कम Reclaimer है, ठीक है, आपको समझ में आ गया होगा। चलिए, तो इसके बारे में आपने सब कुछ ही जान लिया, ठीक है, सब कुछ ही जान लिया इसके बारे में। और रेल माउंटेड होता है, किस तरीके से रेल माउंटेड होता है आपने ये भी, ये भी अच्छी तरीके से देख लिया आपने। नेक्स्ट ये आपका एनिमेटेड डायग्राम है Stacker कम Reclaimer का, ठीक है, Stacker कम Reclaimer का डायग्राम है। ये देखिए यहाँ से ये बना हुआ है <clears throat> stacking के लिए, यहाँ से आएगा, चढ़ेगा, यहाँ से यहाँ जाएगा, ये स्टैकिंग करना शुरू कर देगा, ठीक है। ठीक है, तो सारी ही चीज़ें हमने, हमने देख लिया है। अब क्या है कि अब हम चलते हैं वीडियोस की तरफ चलते हैं, ठीक है, वीडियोस की तरफ चलते हैं। अब अच्छी तरीके से वीडियोस को भी देख लेते हैं, ठीक है। ठीक है, तो आइए अब हम वीडियो की तरफ चलते हैं और जानेंगे कि Reclaimer किस तरीके से काम करता है, ठीक है, Stacker किस तरीके से काम करता है, Spreader किस तरीके से काम करता है, किस तरीके से काम करता है, और हमारा जो Stacker कम Reclaimer है वो किस तरीके से काम करता है। तो चारों का वर्क फंक्शनिंग देखेंगे एक वीडियो के मदद से, ठीक है, एक वीडियो की मदद से देखेंगे। और ये जो हमारा वीडियो में जो रहेगा, जो इक्विपमेंट रहेगा, वो इक्विपमेंट हमारा है Stacker कम Reclaimer, ठीक है। लेकिन Stacker कम Reclaimer हमारा Stacker का भी काम करेगा, Reclaimer का भी काम करेगा, और जिस तरीके से Spreader काम करता है उस तरीके से Stacker भी काम करता है, ठीक है। तो इस, इसके मदद से हम चारों को समझ पाएंगे कि किस तरीके से ये काम करता है, ठीक है। तो आइए हम वीडियो की तरफ चलते हैं और देखते हैं कि इसका वर्किंग, वर्किंग मैकेनिज्म कैसा है।
फर्स्ट ऑफ ऑल ये पार्ट बाय पार्ट दिखाएगा किस तरीके से ज्वाइन करना है इसको, ठीक है। From the very basic rail line structure पहले रखा गया, इसका टर्न टेबल रखा गया, ठीक है। कन्वेयर बेल्ट का डिजाइनिंग हो रहा है अभी, ठीक है। और कन्वेयर बेल्ट जो बूम कन्वेयर बेल्ट था उसके ऊपर बकेट व्हील लगा दी गई है, ठीक है। ये हमारा काउंटर वेट है, काउंटर वेट लग गया, ठीक है। और बेल्ट कन्वेयर नीचे, नीचे वाला बेल्ट जो कन्वेयर हो, होने वाला उसका फ्रेम बन रहा है। ये बेल्ट कन्वेयर जो अभी लग रहा है ये काम में आएगा Stacker का, ठीक है, Stacker का काम में आएगा। ये वाला जो इंक्लाइन बेल्ट कन्वेयर दिख रहा है, नीचे से ऊपर की तरफ मटेरियल चढ़ेगा और फिर बूम कन्वेयर में गिरेगा, which is later on stacked, ठीक है। टेस्ट वर्किंग देखते हैं, बन गया था वो टेस्ट वर्किंग। देखिए ये किसका टेस्ट हो रहा है, ये ट्रैवलिंग ड्राइव टेस्ट हो रहा है रेल का, ठीक है। ट्रैवलिंग ड्राइव टेस्ट हो रहा है रेल का, किस तरीके से ये रेल पर चल रहा है, ठीक है। बीच में क्या है इसका, बीच में इसका बेल्ट कन्वेयर है, ठीक है, और साइड साइड में रेल है। ये हमारा बकेट व्हील ड्राइव टेस्ट है, किस तरीके से बकेट व्हील ड्राइव करेगा और हॉपर के ऊपर फ्री फॉल होगा यहाँ पे, ठीक है, क्योंकि सेल, सेललेस टाइप से था। बूम कन्वेयर ड्राइव टेस्ट है, बूम कन्वेयर चल रही है अभी, ठीक है, बूम कन्वेयर चल रही है, सभी का टेस्ट हो रहा है। ये लफिंग अरेंजमेंट का टेस्ट होगा, देखिए लफिंग अरेंजमेंट आपको बताया गया था, ठीक है, लोअरिंग और रेसिंग अप, ऊपर नीचे कर रहा है, विंच, विंच मैकेनिज्म से कर रहा है, ठीक है, मेटेलिक वायर है। ये स्लूइंग था, ठीक है, स्विंग कर रहा था। ऑपरेशन स्टेज देखते हैं, ठीक है, ऑपरेशन स्टेज देखते हैं इसका हम। ऑपरेशन स्टेज फर्स्ट में Stacker का है, ठीक है, Stacker का है। देखिए Stacker का, Stacker में किस तरीके से ऑपरेशन होगा। मटेरियल आ रही है माइन से, सपोज माइन से आ रही है, ठीक है। यहाँ पर एक हॉपर था, हॉपर के माध्यम से गिरा नीचे दूसरे कन्वेयर बेल्ट पे, देखिए दूसरे कन्वेयर बेल्ट से चला गया, ठीक है, समझ में आ रहा होगा आपको। ये Stacker के माध्यम से जा रहा है, फिर यहाँ पे गिरेगा नीचे, ये हमारा बूम कन्वेयर के ऊपर गिर रहा है, ठीक है, बूम कन्वेयर के ऊपर गिरा। यहाँ से डायरेक्टली देखिए स्टैक किस तरीके से होगा, ये समझ लीजिए कि स्टॉक यार्ड है, ठीक है, और कोल स्टैक हो रहा है, ये कोल किस तरीके से स्टैक हो रहा है। इसी तरीके से हमारा, जो हमारा Spreader रहेगा वो भी चेवरॉन या फिर कोन शेप में स्टैक किया जाएगा, या फिर ठीक है, ये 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 तो हमारा हो गया था Stacker का। अब Reclaimer मोड देखिए, Reclaimer किस तरीके से, देखिए बकेट में भर भर के हॉपर में डाल रहा है और हॉपर के माध्यम से किस तरीके से बूम कन्वेयर पे कोल जा रहा है। ठीक है, कोल जा रहा है, जहां पर भी यूज होना होगा वहां पर ये जाएगा। ठीक है, ये ये देखिए यहाँ से डायरेक्टली नीचे की तरफ जा रहा है, हॉपर से डायरेक्ट नीचे की तरफ जा रहा है। Stacker का समय उधर से आया था, पूरा इंक्लाइन वे में आया था, और ये डायरेक्टली फ्री फॉल टाइप से हो जा रहा है। कहाँ पे, बॉटम कन्वेयर। ठीक है, मिडिल में जो कन्वेयर था, मिडिल में कन्वेयर जो है वहां पर फ्री फॉल। ठीक है, तो यहाँ पर आपने अच्छी तरीके से देखा चीजों को। ठीक है, ये किस तरीके से काम कर रहा है। ठीक है, ये ये आया <clears throat> जब Reclaimer का समय था तो बकेट काम कर रहा था। ठीक है, और Stacker का समय हमारा कन्वेयर बेल्ट कहीं से भी आ रहा होगा, माइन से आ रहा था तो माइन से आकर यहाँ पर स्टैक कर रहा था। ठीक है, तो इसीलिए इसे Stacker बोलते हैं। और ये चूंकि दोनों ही काम कर रहा है, Stacker कम Reclaimer बोला जाता है इसे। ठीक है, ये ये दोनों ही काम कर रहे हैं इसलिए Stacker कम Reclaimer बोलते हैं इसे। तो इसकी मदद से आपने देखा लफिंग अरेंजमेंट देखा, स्लूइंग स्लूइंग मूवमेंट देख लिया इसका। ठीक है, नेक्स्ट आपने इससे Stacker का मूवमेंट, Stacker का वर्किंग वर्किंग देख लिया, और इससे आपने फिर देखा Reclaimer का मूवमेंट देखा। ठीक है, Stacker का मूवमेंट देखा था, Stacker देखिए किस तरीके से, Stacker किस तरीके से काम काम कर रहा था, ये वाला ये वाला आपने आपने देखा। उसके बाद फिर आपने देखा कि बकेट से किस तरीके से ये लोडिंग कर रहा है। ठीक है, लोडिंग करने के बाद किस तरीके से मटेरियल्स कन्वेयर बेल्ट पे, boom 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 conveyor belt पे ट्रांसफर हो रही है। ठीक है, बकेट मूव कर रही है और किस तरीके से ट्रांसफर हो रही है। तो यही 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 वाला हमारा काम Reclaimer में होता है। ठीक है, तो Reclaimer का काम भी आपने देखा, Stacker का भी काम आपने देखा। ठीक है, तो इस वीडियो के माध्यम से आपने चारों ही चीज़ों को देख लिया कि किस तरीके से काम होता है। ठीक है, एक हम देखेंगे रियलिस्टिक वीडियो हम लोग देखेंगे, एक पावर प्लांट का है। ठीक है, वहाँ पर स्टैक्ड किया हुआ है और वहाँ पर Reclaimer किस तरीके से रिक्लेम करके वो पावर प्लांट में पहुंचा रहा है। ठीक है, उसका वर्किंग के लिए। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट वीडियो को देखते हैं। ठीक है, तो हम नेक्स्ट वीडियोस में आ गए हैं। ठीक है, नेक्स्ट वीडियो में आ गए, आपको आपको यहाँ दिख भी रहा होगा पावर प्लांट का सीन है यहाँ पे। ठीक है, और पावर प्लांट में जैसा कि आपको कहा गया था कि बिजली आ, हमेशा हम लोग को चाहिए। ठीक है, बिजली हमारी तो घर में ट्वेंटी फोर आवर आती है, कटती नहीं है। ठीक है, तो फिर अगर माइंस का सप्लाई डिसकंटिन्यूज भी हो गया फिर भी ये लोग स्टॉक यार्ड में इतना स्टॉक रखते हैं कि ये आराम से महीने भर चालीस दिन का स्टॉक रखते हैं और वहां से रिक्लेम Reclaimer के माध्यम से बेल्ट कन्वेयर के बेल्ट कन्वेयर से होते हुए जो कोल हमारा है वो जहाँ पर भी काम होना है, जहाँ पर भी स्टीम बनाया जाएगा, ठीक है, वाटर को जहाँ पर स्टीम में कन्वर्ट कर, कर दिया जाएगा और फिर स्टीम के माध्यम से टरबाइन को रन रन किया जाएगा और फिर वहां से इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन होगा। ठीक है, तो ये काम यहाँ रुकता नहीं है। ठीक है, तो जब भी डिसकंटिन्यूस भी हो जाता है माइन से को, को, कोल का आना, तो जो इन लोगों के पास स्टॉक यार्ड होता है वहां से ही इन लोग कोल का यूज कर लेते हैं। ठीक है, तो किस तरीके से यूज होता है वो हम देखेंगे आज। ठीक है, ये हमारा Reclaimer है, ठीक है, ये हमारा Reclaimer है, देखिए ये हॉपर पर डिस्चार्ज कर रहा है, कोल को डिस्चार्ज कर रहा है हॉपर पर, जिस तरीके से हमने एनिमेशन में देखा था। ये हमारा रियल है, ठीक है। बकेट जैसे रिवर्स हो जाती है ये डिस्चार्ज कर देती है। ये स्लैंटिंग प्लेट पर डिस्चार्ज कर रही है, ठीक है, ये फ्री फॉल नहीं हो रहा, स्लैंटिंग प्लेट पर हो रहा है। और आप यहाँ देख पा रहे होंगे सबका ही सूट अलग अलग है, ठीक है, सभी अलग सूट, सूट, अ, सूट से डिस्चार्ज कर रहा है, ठीक है। एक बार आप अलग सूट डिस्चार्ज जो होता है वो एक बार देखिए अच्छी तरीके से। ये हमने बकेट वाला पढ़ाया था, सेल, अ, सेल टाइप का बकेट में। ये सेल टाइप बकेट नहीं है, फिर भी इसका इंडिविजुअल डिस्चार्ज और ये स्लैंटिंग प्लेट पर डिस्चार्ज कर रही है, देखिए ठीक है, ये स्लैंटिंग प्लेट पर डिस्चार्ज कर रही है, ठीक है। लेटर ऑन ये ट्रा-, अ, कन्वेयर बेल्ट से ट्रांसफर होके जा रही है जहाँ भी इसे बर्न होना है, ठीक है। ठीक है, नेक्स्ट टॉपिक जो हमारा होगा वो कन्वेयर बेल्ट ही होगा। कन्वेयर बेल्ट के बारे में अच्छी तरीके से जानेंगे, ठीक है। ढेर सारी आइडलर्स लगी हुई हैं, ठीक है। तो ये Reclaimer के माध्यम से रिक्लेम हो रही है कोल, और जहाँ यूज़ होना है वहाँ ये जा रही है, ठीक है। जहाँ पर भी इसे यूज़ होना है वहाँ ये, वहाँ ये जा रही है। और सारे स्टॉक देखिए यहाँ पर पड़े हुए हैं, और ये फ्री फॉल होता है डायरेक्टली लोअर बेल्ट कन्वेयर में, और जहाँ पर भी यूज़ होना है फिर नीचे त-, नीचे के बेल्ट कन्वेयर से ये चला जाता है, ठीक है। ये तो हमारा जो अभी दिख रहा है ये तो हमारा बूम कन्वेयर है, ठीक है। तो इसके रिगार्डिंग भी कंसेप्ट आपके क्लियर हो गए होंगे, ठीक है। ये Reclaimer है, ये हमारा स्टॉक यार्ड में है। Reclaimer को हम लोग डंप यार्ड में भी यूज करते हैं, ठीक है, at the time of reclamation, ठीक है। Stacker भी आपने अच्छी तरीके से देख लिया, ठीक है। जिस तरीके से Stacker वर्क करता है उस तरीके से Spreader वर्क करता है, कहाँ पे करता है, ओवरबर्डन में, अ, ओवरबर्डन को हैंडल वो करता है कहाँ पे, डंप यार्ड में, ठीक है। और Stacker, अ, स्टॉक यार्ड में हैंडल करता है ओर मिनरल्स को, ठीक है। तो इसके बारे में आशा करता हूँ सारा ही कंसेप्ट आपका क्लियर हो गया, ठीक है, सारा ही कंसेप्ट इसके बारे में आपका क्लियर हो गया होगा। और चलिए अब हम जो क्वेश्चन है बकेट व्हील एक्सकेवेटर के बचे हुए थे उसे हम लोग थोड़ा सा हैंडल कर लेते हैं, ठीक है। ठीक है, तो हम बकेट व्हील एक्सकेवेटर के क्वेश्चंस को डील कर लेते हैं, ठीक है, अच्छी तरीके से डील कर लेंगे इसे हम। तो जो क्वेश्चन है वो क्वेश्चन नंबर 1 है, which of the following condition is applicable for bucket wheel excavator, ठीक है, कौन सी कंडीशन एप्लीकेबल है बकेट व्हील एक्सकेवेटर के लिए, ठीक है। तो फॉर रिक्लेमेशन ऑफ लैंड, ठीक है, रिक्लेमेशन ऑफ लैंड में हम लोग यूज कर सकते हैं, ठीक है, रिक्लेमेशन ऑफ लैंड में बकेट व्हील एक्सकेवेटर का यूज हम लोग कर सकते हैं in the form of reclaimer. Next, highly efficient excavator for lignite, ठीक है ना, लिग्नाइट के लिए हाईली एफिशिएंट है क्योंकि इजिली वो कट कर सकता है। Soft over overburden and can be used in blasted overburden with less और नो बोल्डर, ठीक है, ब्लास्टेड ओवरबर्डन में भी हम इसे यूज कर सकते हैं विथ लेस और नो बोल्डर, ठीक है। Next, it can also be used for selective and thin seam mining, ठीक है, इसके बारे में हम लोग देख, देख चुके हैं। तो सारे ही चीज़ों के लिए हमारा बकेट व्हील एक्सकेवेटर एप्लीकेबल है। So the answer will be all the above, ठीक है, ऑल the above यहाँ पे सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, propelling mechanism for bucket wheel excavator, ठीक है, propelling mechanism for bucket wheel excavator is, ठीक है, जो चलने का माध्यम होता है बकेट व्हील एक्सकेवेटर का वो किससे होता है, ठीक है। तो हम जानते हैं एक रोलर, क्रॉलर ट्रैक माउंटेड है तो देखे भी हैं, और रेल भी हम लोग देखे, ठीक है, तो दोनों ही होता है, टायर तो होता नहीं है, तो both and B are correct, ठीक है। तो ये मार्चिंग, प्रोपेलिंग या फिर क्रॉलिंग, ये किससे, मतलब क्रॉलिंग ये किससे, किससे करेगा, क्रॉलर ट्रैक माउंटेड से करेगा, और मार्चिंग या फिर प्रोपेलिंग जो है ना चलना होता है, ये, ये किससे, किससे ये कर सकता है, ये दोनों से ही कर सकता है, रेल माउंटेड भी और क्रॉलर, क्रॉलर माउंटेड भी। थोड़ा सा जो हमारा रेल माउंटेड रहेगा उसमें मोशन थोड़ा सा रिस्ट्रिक्टेड रहेगा, जहां तक रेल लाइन रहेगा वहीं तक चल सकता है, क्रॉलर माउंटेड में रिस्ट्रिक्टेड मोशन नहीं रहता, ठीक है, वो कहीं भी जा सकता है, ठीक है। नेक्स्ट जो पेज है हमारा देखते हैं उसमें question number three, question number three में क्या है, क्वेश्चन नंबर थ्री में बोल रहा है कि methods of working by bucket wheel excavator, ठीक है। तो हम जानते हैं इसके बारे में कि फुल ब्लॉक मेथड और या फिर लेटरल ब्लॉक मेथड और हाफ ब्लॉक मेथड, ठीक है, लेटरल ब्लॉक मेथड और हाफ ब्लॉक मेथड दोनों को ही देख चुके हैं और दोनों ही मेथड से ये काम कर सकता है, तो both and B are correct regarding this question, ठीक है। And next question, question number four, length of flexible cable for bucket wheel excavator, ठीक है, length of flexible cable for bucket wheel excavator at 11 KV, ठीक है, उसका एक, एक हज़ार है, ठीक है, वन थाउजेंड है, ठीक है। तो मिसलेनियस में आपको जितने भी ट्रेलिंग केबल की लेंथ है जो यूज होती है ओपन कास्ट मशीनरीज में, ओपन कास्ट माइंस में, वो आपको दे दी जाएगी, ठीक है। जितने भी यूज होते हैं ओपन कास्ट माइंस में, जो, जो भी मशीनरी है इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड, ठीक है, वो आपको बता दी जाएगी। और अभी भी थोड़ा सा कुछ मैं आपको बता देता हूँ कि जो इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड होती है एच एम एम, ठीक है, ओपन कास्ट माइंस में, उनको जो ट्रेलिंग केबल का लेंथ, जो maximum length of trailing cable होना चाहिए वो है आपका 300 मीटर, ठीक है। जितने भी ओपन कास्ट मशीनरीज यूज होती है इलेक्ट्रिकली, ठीक है, एच एम एम, तो उनका जो केबल का लेंथ होता है वो क्या होता है, मैक्सिमम केबल का लेंथ होता है 300 मीटर, ठीक है। इसका आपको रेफरेंस भी मिल जाएगा, रेफरेंस इसका है रेगुलेशन 107, ठीक है, इसको थोड़ा सा रेगुलेशन 107, सब रेगुलेशन क्या है, सब रेगुलेशन 8, ठीक है, किसका है, सीईए, ठीक है, सीईए 2010, ठीक है, सी ए 2010 रेगुलेशन 107 सब रेगुलेशन 8 में दिया हुआ कि मैक्सिमम जो लेंथ होगा केबल का वो, वो कितना हो जाएगा ओपन कास्ट मशीनरीज के लिए जो इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड है 300 मीटर। ठीक है, तो सभी मशीनरीज जो कि इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड है ओपन कास्ट माइंस में उनका हो जाएगा 300 मीटर हो जाएगा। किसी किसी में एक्सेप्शन है, जैसे कि हमारा ड्रैगलाइन का केस में, ड्रैगलाइन का केस में क्या हो जाता है कि उसको ग्रांटेड है, ठीक है, उसको एग्जाम्पशन दिया हुआ कि वो 600 मीटर तक यूज कर सकता है। ठीक है, ये जो आपका ग्रांटेड दिया हुआ है, ठीक है, ये जो आपका ग्रांटेड दिया हुआ है ये कहाँ पे है, ये आपका है सी ए 2010 रेगुलेशन 116 का 2 में। ठीक है, उसमें आपका ड्रैगलाइन के लिए क्या हुआ कि ग्रांटेड दिया गया। ठीक है, रेगुलेशन 116 से, अ, 16 का 2 में ग्रांट किया गया, एग्जेम्प्ट किया गया ड्रैगलाइन को कि ये 600 मीटर का केबल भी यूज कर सकता है, छह सौ, अ, छह सौ मीटर लेंथ तक का केबल यूज कर सकता है। ठीक है, किसमें दिया गया एग्जेम्पशन इसको, रेगुलेशन 116 का 2 में। ठीक है, और ये भी है सीईए में ही दिया हुआ। ठीक है, आप रेगुलेशन 2017 में ना खोजने, अ, ढूँढने, ढूँढने लगे, सीईए 2010 में। ठीक है, सीईए 2010 में रेगुलेशन 116 का सब रेगुलेशन 2 में दिया गया है ड्रैगलाइन के बारे में। ठीक है, एग्जाम्पशन दिया गया ड्रैगलाइन को कि ये 600 मीटर तक केबल का यूज कर सकता है। ठीक है, और उसी तरीके से जो आपका बकेट व्हील एक्सकवेटर का है, ये आपका 107 का रेगुलेशन 107 सब रेगुलेशन 8 में ही दिया हुआ है कि इसका जो लेंथ ऑफ द केबल होगा वो 1000 मीटर होगा एट 11 किलो वोल्ट। ठीक है, ये सी ए 2010 दिया हुआ है रेगुलेशन 107 का 9 लिख दिया गया, ये थोड़ा सा मिस्टेक हो गया यहाँ। ठीक है, यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक है, ये 8 कर दीजिए, ठीक है, रेगुलेशन 107 का 8 ठीक है, लिखने में गलती हो गई ये लग रहा है इसमें, पीडीएफ बनाने वालों से गलती हुई है। ठीक है, तो ये जो आपको पीडीएफ, पीडीएफ जो आपको मिलेगी वो आपको सही रहेगा, ये 107 का 8 है। ठीक है, ठीक है, चलिए तो इसके बारे में ब्रॉडली डिस्कस कर लिया, लेंथ ऑफ फ्लेक्सिबल केबल के बारे में सब कुछ ही जान लिया कि इलेक्ट्रिकली ऑपरेटेड जो एच होंगे ओपन कास्ट माइंस में उनका 300 मीटर से ज्यादा नहीं होगा maximum length of cable, but in case of drag line थोड़ी सी छूट दी गई है। ठीक है, अंडर सी ए रेगुलेशन दो, सी ए रेगुलेशन 116 सब रेगुलेशन 2 में छूट दी गई है ड्रैग लाइन को कि वो 600 मीटर तक का केबल यूज कर सकता है। ठीक है, और सेम उसी तरीके के बकेट व्हील एक्सकवेटर के लिए 1000 मीटर का केबल का छूट दिया गया है एट 11 किलो वोल्ट। ठीक है, और सी ए 2010 रेगुलेशन 107 सब रेगुलेशन 8 में, ठीक है, इस थोड़ा सा नोट करके रखें। ठीक है, चलिए तो क्वेश्चन नंबर 4 हो चुका है हमारा। अब हम देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 5। ठीक है, 5 हम देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 5 में क्या बोल रहा है, क्वेश्चन नंबर 5 में बोल रहा है कि bucket wheel excavator is deployed in, कहाँ पे डिप्लॉयड है बकेट व्हील एक्सकवेटर, तो ये आपका नेवेली लिग्नाइट माइंस में है। ठीक है, आप जानते हैं कि इंडिया में सिर्फ एनएलसी ही है जहाँ पे बकेट व्हील एक्सकवेटर चलता है। ठीक है, बकेट व्हील एक्सकवेटर चलता है।
तमिलनाडु में लाई करता है एनएलसी, नेवेली लिग्नाइट कॉर्पोरेशन, ठीक है। Question number 6, which of the following excavator is preferred to be used for a bench height of 20 meter to 30 meter? ये बीसीसीएल का क्वेश्चन है आपका 2017 में आया हुआ था, ठीक है। तो उसका था बकेट व्हील एक्सकवेटर, ठीक है। इकोनॉमिक हाइट होती है, इतन-, अ, ये, अ, इससे अगर कम, अ, कम की हाइट यूज अगर हम करेंगे तो बकेट व्हील एक्सकवेटर इकोनॉमिक नहीं रहेगा, प्रॉफिटेबल उतना नहीं रहेगा, ठीक है। तो हम 20 से 30 मीटर का, अ, इन सॉफ्ट रॉक फॉर्मेशन में यूज करते हैं बकेट व्हील एक्सकवेटर, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 6 ये आपका क्लियर होता है। ठीक है, लास्ट पेज है ये। तो इसमें क्या बोला जा रहा है, which of the, uh, which of this is a continuous discharge type equipment, कौन है इसमें से जो कंटिन्यूअसली डिस्चार्ज करता है, ठीक है। तो बकेट व्हील एक्सकवेटर ये con-, uh, continuous discharge type equipment, और कंटिन्यूअस माइनर भी होता तो कंटिन्यूअस डिस्चार्ज टाइप इक्विपमेंट वो भी रहता, कंटिन्यूअस माइनर भी, कंटिन्यूअस माइनर बोलो, सरफेस, सरफेस माइनर भी, ठीक है। लेकिन यहाँ पर सरफेस माइनर दिया हुआ नहीं है, यहाँ पर सिर्फ बकेट व्हील एक्सकवेटर के बारे में दिया गया है, ठीक है। एसएमसी 2015 का क्वेश्चन है, ठीक है। तो आप ये सब ध्यान में रखें कि ये सब कंटिन्यूअस मशीन्स होती हैं, ठीक है, जो कि कंटिन्यूसली डा-, अ, डिस्चार्ज करते हैं, इन लोगों का टाइम साइकिल नहीं होता, ठीक है। ये कंटिन्यूसली ही डिस्चार्ज करते रहते हैं। टाइम साइकिल का किस, ए, किसका किसका हो जाएगा आपका, सॉवेल का टाइम साइकिल हो जाएगा, ड्रैग लाइन का, अ, टाइम साइकिल हो जाएगा, ठीक है, पेलोडर का भी टाइम साइकिल हो सकता है, ठीक है। तो इन सब मशीन्स का, अ, टाइम साइकिल होता है, ठीक है। डंपर का टाइम साइकिल हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, which of this is a continuous discharge type equipment, तो ये हो जाएगा आपका बकेट व्हील एक्सकवेटर।